दोस्तों मेरे पास है vivo Y72 5G। आप देख सकते हैं दोस्तों नीचे की तरफ वीवो की ब्रांडिंग है और दोस्तों मॉडल नंबर मैंने आपको बता दिया, मॉडल नंबर है vivo Y72 5G। Okay, और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं vivo Y72 5G का frp bypass करने का, यानी कि Google account bypass करने का सबसे सटीक और सबसे आसान तरीका। वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों। अगर आपके पास vivo Y72 5G है और आपकी डिवाइस frp lock है, यानी कि Google account lock है, तो मेरी इस वीडियो को देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे आप अपने vivo Y72 5G का frp lock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं Perfect Mobile Solution. अब दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी डिवाइस frp lock है, तो इसका एक छोटा सा ट्रिक इस वीडियो में मैं आपसे शेयर कर देता हूं। दोस्तों अगर आप ऊपर की तरफ ध्यान से देखेंगे कोने में, देखिए बिल्कुल ऊपर की तरफ आपको एक छोटा सा लॉकर दिख रहा है। ये लॉकर यहाँ पे है, यानी कि आपकी डिवाइस frp lock है। अगर ये लॉकर यहाँ पे नहीं होता तो आपकी डिवाइस frp lock नहीं होती। ओके, लेकिन फिर भी चलिए मैं आपको कंफर्म कर देता हूँ पूरी तरह से कि ये जो डिवाइस है vivo Y72 5G ये Google account lock है, यानी कि frp lock है। तो इसके लिए मैं सिंपल यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करूंगा, यहाँ से नेक्स्ट करूंगा। यहाँ पे ये जो भी बॉक्स आपको मिलता है इन बॉक्सेज को आपको चेक करते रहना। उसके बाद नेक्स्ट बॉक्स को चेक करिए, नेक्स्ट, फिर से बॉक्स को चेक करिए, उसके बाद नेक्स्ट, फिर से आपको बॉक्स को चेक करना है, उसके बाद नेक्स्ट। ओके, और यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पे नेक्स्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ हमें करना क्या होगा दोस्तों, यहाँ मुझे अपने डिवाइस को किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करना होगा, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर लेता हूँ। अब ये देखिए दोस्तों, डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई। आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है और जैसे ही डिवाइस कनेक्ट होगी दोस्तों, ये ऑटोमेटिकली आगे प्रोसेस करने लगेगी। ओके, अब यहाँ से मैं कर दूंगा डोंट कॉपी और कुछ सेकेंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि ये जो डिवाइस है vivo Y72 5G ये Google account lock है। ये देखिए दोस्तों, आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस frp lock होती है, यानी कि Google account lock होती है। ओके, अब यहाँ देखिए दोस्तों, आपके पास दो ऑप्शन है डिवाइस का frp bypass करने के लिए। पहला ऑप्शन वेरीफाई पिन, यानी कि आपको ये पिन वेरीफाई करना होगा डिवाइस का Google account bypass करने के लिए। ओके, अगर आपको ये पिन पता है तो आप सिंपल ये पिन यहाँ एंटर करें, नेक्स्ट करें, आपकी डिवाइस बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। लेकिन दोस्तों हमें ये पिन यहाँ पे नहीं पता है। ओके, अब एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, यहाँ पे पिन की जगह पे पैटर्न भी हो सकता है, पासवर्ड भी हो सकता है। डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपने डिवाइस में सिक्योरिटी के तौर पे क्या डाल रखा है। अगर पिन डाला हुआ है तो पिन आएगा, पासवर्ड डाला है तो पासवर्ड आएगा, पैटर्न डाला है तो पैटर्न आएगा। ओके, तो चूंकि यहाँ पिन का ऑप्शन है और पिन हमें पता ही नहीं है, अब मैं सेकंड ऑप्शन की बात करता हूं दोस्तों। सेकंड ऑप्शन आप नीचे की तरफ देख सकते हैं, use my Google account instead. तो मैं सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करता हूं और कुछ सेकंड वेट करिए दोस्तों, यहाँ पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट।
अब यहाँ दोस्तों फाइनली आपको आपके डिवाइस का गूगल अकाउंट वेरीफाई करना होगा इसका frp bypass करने के लिए। अगर आपको डिवाइस का गूगल अकाउंट मालूम है तो आप सिंपल यहाँ एंटर करें, नेक्स्ट करें, आपकी डिवाइस बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। लेकिन यहाँ दोस्तों फाइनली हमें डिवाइस का गूगल अकाउंट भी नहीं मालूम है, यानी कि मेरे पास ये जो डिवाइस है vivo Y72 5G, ये पूरी तरह से गूगल account lock है, frp lock है। वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, कोई भी स्टेप आप स्किप नहीं करिएगा। और मैं वादा करता हूं दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को पूरा देखने के बाद घर बैठे बैठे आप अपने vivo Y72 5G का frp lock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। ओके, तो देखिए दोस्तों आपको करना क्या है। सबसे पहले आप यहाँ से बिल्कुल बैक चले जाएं। बिल्कुल बैक का मतलब आपको चले जाना है बिल्कुल होम स्क्रीन पे। ओके, और अब आपको करना क्या है, अब सिंपल आप यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करें, यहाँ से नेक्स्ट करें, next next next, okay next, okay. और अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ से एक पॉइंट आपको बैक जाना है, एक पॉइंट, सिर्फ एक पॉइंट, एक पॉइंट आपको बैक जाना है कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां आपने डिवाइस का वाईफाई कनेक्ट किया था ना, आपको बिल्कुल उस पेज पे जाना है। तो एक पॉइंट आप यहां से बैक जाइए। ओके, ये देखिए कनेक्ट टू वाईफाई, यहां आपने डिवाइस को वाईफाई के थ्रू कनेक्ट किया था। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है, नीचे आ जाइए। नीचे आपको एक प्लस का आइकन मिलता है और लिखा है सी ऑल वाईफाई नेटवर्क, आपको इस पर क्लिक करना है। ओके, उसके बाद बिल्कुल नीचे आइए तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा, प्लस का आइकन है और लिखा ऐड न्यू नेटवर्क, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप ऐड न्यू नेटवर्क पे क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा। ओके, अब देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको एक गूगल माइक मिलता है, आपको सिंपली गूगल माइक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप गूगल माइक पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। ओके, ये जो ऑप्शन है दोस्तों, आपको करना क्या है, इस ऑप्शन को कैंसिल कर देना है। तो कैंसिल करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे डिनाई लिखा हुआ है, आप सिंपली डिनाई पे क्लिक कर दें। ओके, फिर से आपका कीबोर्ड ओपन हो गया। फिर से आपको सेम माइक पे क्लिक करना है, फिर से आप माइक पे क्लिक करिए, फिर से सेम ऑप्शन आ गया, फिर से इसे कैंसिल करना है, कैंसिल कर दीजिए। ओके, याद रहे दोस्तों आपको ये तब तक करना है जब तक कि यहाँ पे जी बोर्ड और अलाउ का मैसेज ना आ जाए। यहाँ पे जी बोर्ड लिखा रहेगा और यहाँ पे अलाउ, तब तक आपको करना है। 2 से 3 बार, मैक्सिमम 3 बार करने में वो ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। ठीक है, 2 बार हम कर ही चुके हैं, तीसरी बार करते हैं। तो फिर से मैं इस माइक पे क्लिक करता हूँ और ये देखिए मैं इसी ऑप्शन की बात कर रहा था, जी बोर्ड, और ये देखिए ब्लू कलर का अलाउ लिखा हुआ है। ओके, जैसे ही आपको अलाउ शो करेगा आपको तुरंत अलाउ पे क्लिक कर देना है। ओके, तो चलिए हम फिर से माइक पे क्लिक करते हैं और ये देखिए अलाउ शो किया, हम अलाउ पे क्लिक कर देंगे। ओके, इससे क्या होगा दोस्तों, जी बोर्ड का ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा। ये देखिए जी बोर्ड ऐप इन्फो ये ओपन हो जाएगा। ओके, और अब आपको करना क्या है दोस्तों, नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा परमिशंस का, ये रहा परमिशंस, आपको सिंपल परमिशंस पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद ऊपर चले आइए, ऊपर देखिए ये 3 डॉट है, उसके बगल में ये सर्च बॉक्स है, आपको सिंपल इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है। ओके, जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में ये देखिए सर्च सेटिंग और आपके डिवाइस का कीबोर्ड फिर से ओपन हो जाएगा। ओके, और अब आपको करना क्या है दोस्तों, अब आपको यहाँ पे टाइप करना है दोस्तों सेटिंग। ध्यान से सुन लीजिए, सेटिंग आपको टाइप करना है, तो आप टाइप करिए, आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं सेम आप टाइप करिए setting, S E double T I N G, setting. Okay, और यहाँ से आप सर्च कर लीजिए।
मैंने सेटिंग यहाँ पे टाइप किया और सर्च किया तो इतने सारे, ये देखिए बहुत सारे रिजल्ट आपके सामने आ जाएंगे। ओके, आपको करना क्या है कि बिल्कुल नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे बिल्कुल नीचे तो आपको मिलेगा सेटिंग ऐप इन्फो, ये देखिए। ओके, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ देखिए सेटिंग ओपन का ऑप्शन है, ठीक है। ऊपर की तरफ देखिए ब्लू कलर का ओपन का ऑप्शन, आपको इसे ओपन कर लेना है। तो यहाँ जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आप देखेंगे कि आपके डिवाइस की जो मेन सेटिंग है दोस्तों, ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो जाएगी। ओके, और अब आपको करना क्या है दोस्तों, बिल्कुल यहाँ सेटिंग में नीचे आइए तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी का। ये रहा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी, आपको इस पर क्लिक करना है। ओके, और यहाँ पे और नीचे आ जाइए तो बिल्कुल नीचे आ जाइए तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा एसेसिबिलिटी का। ओके, आपको एसेसिबिलिटी पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद दोस्तों बिल्कुल ऊपर की तरफ देखिए सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन है एसेसिबिलिटी मेन्यू। ओके, आपको इस पर क्लिक करना है। ओके, और ये देखिए एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट, ये ऑफ है, इसे आपको ऑन करना है, तो आप इसे ऑन करिए। यहाँ अलाउ डिनाई, आपको इसे अलाउ करना है और उसके बाद गॉट it. Okay, तो इससे दोस्तों आपके डिस्प्ले में देखेंगे तो थोड़ी सी चेंजिंग आएगी। नीचे की तरफ ध्यान से देखिए, ये देखिए गुड्डा बन के आ गया है, इसे बोलते हैं एसेसिबिलिटी शॉर्टकट मेन्यू। आप इस पर क्लिक करिए, ये देखिए इसे बोलते हैं एसेसिबिलिटी शॉर्टकट मेन्यू। ये आपका एसेसिबिलिटी शॉर्टकट मेन्यू ऑन हो गया। ओके, और अब आपको करना क्या है दोस्तों, अब यहाँ से आपको बैक जाना है डिवाइस की मेन सेटिंग में। याद रखिएगा, ध्यान से जाइएगा, आराम से। तो हम यहाँ से बैक चलते हैं डिवाइस की मेन सेटिंग में। ओके, हम आ चुके हैं, ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग में। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है। अब यहाँ से आप थोड़ा सा नीचे आए तो आपको एक ऑप्शन मिलता है ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस का। ये रहा ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस, आप सिंपली इस पर क्लिक करें। ओके, उसके बाद बिल्कुल ऊपर देखिए लिखा ऐप इन्फो, तो आप ऐप इन्फो पे क्लिक करिए। ओके, और उसके बाद जैसे ही आप ऐप इन्फो पे क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आप देखेंगे कि आपके डिवाइस में बाय डिफॉल्ट जो ऐप की लिस्ट है वो सारे ऐप की लिस्ट आपको यहाँ पे शो करने लगेगी। ये देखिए सारे ऐप की लिस्ट यहाँ पे शो करने लगी। ओके, और अब आपको करना क्या है दोस्तों, ऊपर की तरफ देखिए दोस्तों थ्री डॉट है, ये देखिए थ्री डॉट। ओके, आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आएंगे, आपको बीच वाले ऑप्शन पे यानी कि शो सिस्टम पे क्लिक कर देना है। तो इससे होगा क्या दोस्तों, आपके डिवाइस में जो बाय डिफॉल्ट हिडन ऐप की लिस्ट है, जो ऐप्स हैं, जो हिडन ऐप्स हैं, वो भी ऐप्स आपको यहाँ पे शो करने लगेंगे। ये देखिए सारे ऐप्स यहाँ पे शो करने लगे। ओके, और अब आपको करना क्या है दोस्तों, बिल्कुल ऊपर आ जाइए, बिल्कुल ऊपर, बिल्कुल ऊपर आ जाना है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉयड सेटअप का। ध्यान से सुनिए, एंड्रॉयड सेटअप, यहाँ देखिए ये रहा एंड्रॉयड सेटअप। यहाँ पे दो एंड्रॉयड सेटअप हैं दोस्तों, लेकिन दोनों के आइकन में चेंजिंग है। ये देखिए ये एंड्रॉयड सेटअप है, इसके सामने वॉच बना हुआ है, और ये एंड्रॉयड सेटअप है, इसके सामने सेटिंग बना हुआ है। ये चीज़ आपको ध्यान देना है। ओके, तो मैं पहले वाले एंड्रॉयड सेटअप पे क्लिक करूंगा, पहले वाले पे, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ओके, और अब आपको करना क्या है दोस्तों, इसे डिसेबल करना है, उसके बाद फोर्स स्टॉप करना है। ध्यान से सुन लीजिए, पहले आप डिसेबल करेंगे उसके बाद फोर्स स्टॉप। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ आप डिसेबल पे क्लिक करिए, ओके, उसके बाद डिसेबल ऐप, उसके बाद फोर्स स्टॉप पे क्लिक करिए और उसके बाद ओके। ओके, ये एंड्रॉयड सेटअप का डन हो गया, इसका आइकन आप देख लीजिए। ओके, अब हम बैक चलते हैं। बैक आने के बाद अब बारी आती है सेकंड वाले एंड्रॉयड सेटअप की। ओके, इसका आइकन सेटिंग जैसा है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ ये देखिए दोस्तों, ये जो एंड्रॉयड सेटअप है पहले से डिसेबल है, आपको इसे सिर्फ और सिर्फ फोर्स स्टॉप करना है। तो आप सिंपल फोर्स स्टॉप पे क्लिक करिए और यहाँ से ओके कर दीजिए। ठीक है, अब हम यहाँ से बैक चलते हैं। ये दोनों एंड्रॉयड सेटअप का जो वर्क है ये कंप्लीट हो चुका है। अब आपको नीचे आना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों गूगल प्ले सर्विसेज का, आपको बिल्कुल नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा गूगल प्ले सर्विसेज। ठीक है, ध्यान से देखिए, इस लिस्ट में आपको गूगल प्ले सर्विसेज मिलेगा। ये रहा गूगल प्ले सर्विसेज। ओके, आपको इस पर क्लिक करना है और सेम टू सेम वही वर्क, आपको इसे डिसेबल करना है और लास्ट में इसे फोर्स स्टॉप करना है। ठीक है, तो पहले आप इसे डिसेबल करिए, डिसेबल ऐप, फोर्स स्टॉप और ओके। ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। आपने डिसेबल किया, फोर्स स्टॉप किया, कंप्लीट हो गया। और अब आपको करना क्या दोस्तों, अब यहाँ से आपको बिल्कुल बैक चले जाना है, बिल्कुल होम स्क्रीन पे, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। तो आप यहाँ से बिल्कुल नॉन स्टॉप बिल्कुल होम स्क्रीन पे आ जाइए। ओके, हम आ गए बिल्कुल होम स्क्रीन पे। और अब आपको सेटअप करना है, तो सेटअप करिए, आप सिंपल स्टार्ट पे क्लिक करिए। ओके, यहाँ से नेक्स्ट करिए, next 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 next. Okay, और अब देखिएगा दोस्तों यहाँ पे कुछ चेंजिंग आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे ध्यान दीजिए, just a second checking for update, और ये कंटिन्यू ऐसे राउंड करेगा। यहाँ पे देखिए, अब इससे आगे आपकी डिवाइस बिल्कुल भी नहीं बढ़ने वाली है। ये देखिए, checking for update just a second, checking for update just a second, ये कंटिन्यू राउंड करेगा। आप कितना भी वेट कर लें, ये कंटिन्यू आपकी डिवाइस बिल्कुल इस पर स्टक हो जाएगी चेकिंग फॉर अपडेट पे। ओके, तो अब आपको करना क्या है दोस्तों, पहले मैं आपको समझा देता हूं कि आपको करना क्या है, उसके बाद प्रैक्टिकली मैं करके खुद आपको दिखाऊंगा। अब दोस्तों बारी आती है एसेसिबिलिटी शॉर्टकट मेन्यू की, इसीलिए मैंने इसे ऑन किया हुआ था। ठीक है, तो आप एक काम करेंगे कि एसेसिबिलिटी शॉर्टकट मेन्यू पे क्लिक करेंगे। ओके, तो ये सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। आपको असिस्टेंट पे क्लिक करना है। ओके, जैसे ही आप असिस्टेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सेटिंग दिखेगा, ब्लू कलर का सेटिंग। आपको सेटिंग पे कंटिन्यू टैप करना है। तो इससे क्या होगा दोस्तों, गूगल प्ले सर्विसेज जो ऐप आपने डिसेबल किया था वो ओपन हो जाएगा। और जैसे ही ओपन होगा, आपने उसे डिसेबल किया था ना, आपको उसे इनेबल कर देना है। सिर्फ और सिर्फ आपको इतना करना है। ओके, तो ध्यान से देखिए, अब मैं प्रैक्टिकली आपको बता रहा हूं कि आपको करना क्या है। ओके, तो मैं एसेसिबिलिटी शॉर्टकट मेन्यू पे क्लिक करूंगा, असिस्टेंट, यहाँ पे सेटिंग दिखेगा, यहाँ पे आपको सेटिंग दिखेगा ब्लू कलर का। फिर से ट्राई करते हैं, एसेसिबिलिटी शॉर्टकट मेन्यू, असिस्टेंट, यहाँ पे सेटिंग नहीं दिखा, एसेसिबिलिटी शॉर्टकट मेन्यू, असिस्टेंट, यहाँ पे सेटिंग, ये देखिए सेटिंग दिख रहा है। आपको सेटिंग पे जल्दी जल्दी क्लिक करना है। तो उसके बाद क्या होगा दोस्तों, आपका गूगल प्ले सर्विसेज जो आपने डिसेबल किया था ना, आपको उसे इनेबल करना है। ओके, एक बार करें, दो बार करें, तीन बार करें, दस बार करें, हंड्रेड परसेंट ये ओपन होगा जरूर, लेकिन थोड़ी सी मेहनत आपको करनी होगी। तो फिर से हम करते हैं accessibility shortcut menu assistant, accessibility shortcut menu assistant setting, okay. और ये देखिए ये गूगल प्ले सर्विसेज ओपन हुआ, लेकिन बहुत फास्ट ओपन हुआ और बैक चला गया, ठीक है। फिर से हम ट्राई करते हैं accessibility shortcut menu assistant setting, okay, accessibility shortcut menu assistant setting, accessibility shortcut menu assistant setting. ये देखिए ये ओपन हो रहा है लेकिन बैक चला जा रहा है। आपको करते रहना है दोस्तों, ठीक है, बिल्कुल करिए, ध्यान से करिए। आप देख सकते हैं मुझे भी प्रॉब्लम हो रही है, आपको भी प्रॉब्लम होगी, आप करिए, हंड्रेड परसेंट ओपन होगा। Accessibility shortcut menu assistant, accessibility shortcut menu assistant setting नहीं आया, accessibility shortcut menu assistant setting. आप देख सकते हैं मैं ट्राई कितने देर से कर रहा हूँ लेकिन ओपन नहीं हो रहा है। तो कभी-कभी बहुत जल्दी ओपन होता है और कभी-कभी नहीं ओपन होता है, ओके। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है, आपको ट्राई करते रहना है। हंड्रेड परसेंट ओपन तो होना ही होना है दोस्तों। और ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, फाइनली आपने देखा इतनी मेहनत करने के बाद हमारा गूगल प्ले सर्विसेज जो डिसेबल था वो फाइनली इनेबल हो गया। अभी आपको याद होगा दोस्तों यहाँ पे इनेबल शो कर रहा था और जैसे ही ओपन हुआ मैंने तुरंत क्लिक किया तो जो डिसेबल था वो इनेबल हो गया, मतलब हमें गूगल प्ले सर्विसेज को इनेबल करना था, ओके। बहुत सारी मेहनत लगी, आपको भी ऐसे ही लग सकती है, हो सकता है एक से दो बार में भी हो जाए, कभी-कभी बहुत ज़्यादा, जितना कि आपने देखा मैंने कितनी प्रॉब्लम फेस करने के बाद इसे इनेबल किया, ओके। तो ये इनेबल हो गया दोस्तों गूगल प्ले सर्विसेज। अब आपको यहाँ से बैक जाना है और बहुत आराम से, जल्दबाजी तो बिल्कुल नहीं करिएगा, ओके। तो आपको करना क्या है दोस्तों, एक एक पॉइंट बैक जाना है। तो पहले हम एक पॉइंट बैक जाते हैं, ओके। एक पॉइंट बैक जाएंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। उसके बाद एक पॉइंट और बैक जाना है, तो एक पॉइंट और बैक चलते हैं और यहाँ पे वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों ये देखिए गूगल सर्विसेज आपको शो करेगा, ठीक है। अब आपको सेटअप सिर्फ करना है, आपके डिवाइस का frp bypass हो चुका है लेकिन सेटअप आपको करना है। चलिए मैं सेटअप करके कंप्लीट आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ मोर पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट, ओके। यहाँ कुछ सेकंड वेट करेंगे और यहाँ से इस ऑप्शन को हम स्किप कर देंगे, नेक्स्ट, ओके। फिर से यहाँ से स्किप का ऑप्शन आ गया, हमें स्किप कर देना है, ओके। यहाँ से इस एप्लीकेशंस को सारे को स्किप कर देना है, ओके। और ये देखिए congratulation your phone is ready, आपको सिंपल स्टार्ट पे क्लिक कर देना है, ओके। और ये देखिए दोस्तों फाइनली लोडिंग, हमारी डिवाइस vivo Y72 5G पूरी तरह से unlock हो गई, एक्टिव हो गई। ये देखिए दोस्तों अब डिवाइस का जो frp lock है पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो चुका है, हमारी डिवाइस पूरी तरह से unlock हो चुकी है। दोस्तों ये ट्रिक आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों? अगर दोस्तों मेरी वीडियो और ये ट्रिक आपको पसंद आती है, अच्छी लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप कमेंट करिए, मुझे बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और ये ट्रिक आपको कैसा लगा। और प्लीज़ दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिए ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों आप अपनी प्रॉब्लम यूट्यूब के माध्यम से मुझसे शेयर कर सकते हैं। आप अपनी प्रॉब्लम हमारे यूट्यूब वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करिए, मुझसे शेयर करिए, मैं जल्द से जल्द आपको बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा।
आप अपनी प्रॉब्लम इंस्टाग्राम के माध्यम से भी मुझे शेयर कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां जाइए और अपनी प्रॉब्लम डायरेक्टली मुझसे शेयर करिए। मैं जल्द से जल्द आपको बेहतर से बेहतर सोल्यूशन दूंगा। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.